नमस्कार किसान भाइयों, Technical Dhaker यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं अनुराग धाकड़ आज आपको बताने जा रहा हूँ 48 इंची मल्टीक्रॉप थ्रेसर एनवीटी के द्वारा बहुत ही बढ़िया थ्रेसर ये मार्केट में लाया गया है। इसका एक और मॉडल आज आपको बताएँगे, प्लेट वाला मॉडल जिसको बोलते हैं, उसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। ये सभी प्रकार के थ्रेसर यहाँ पे रखे हुए हैं। आपको कोई सा भी अगर थ्रेसर लेना है 45 इंची 48 इंची फाइव स्टार मॉडल हुआ, जैसा कि ये 45 में फाइव स्टार मॉडल है, वो वाला प्लस प्लस मॉडल है। आज हम बात करेंगे इस वाले थ्रेसर के बारे में। यह है 48 इंची में प्लेट वाला थ्रेसर। क्या है इस थ्रेसर की खास बात और इस नए मॉडल में क्या आपको अलग मिलता है दूसरे वाले मॉडल से, ये आज हम आपको इसी वीडियो में बताने जा रहे हैं। बाकी आप पुली देख सकते हैं, पुली जो दूसरे मॉडल में आती है वही पुली साइज, सेम साइज की पुलियाँ इसमें भी दी गई है। और उसके अलावा सभी चीज़ें सेम है। चार फैन इसमें भी आते हैं, चार फैन दूसरे वाले थ्रेसर में भी दिए जाते हैं। इस वाले थ्रेसर की खास बात यह है कि इसमें इस प्रकार का कुछ ड्रम आपको देखने को मिलेगा। जो ड्रम है उसके अंदर आपके खड़ी प्लेटों के ऊपर जो है छुरियाँ लगी हुई है। इन छुरियों की क्या खास बात है, आज हम इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन इस वाले रोटर में, बाकी रोटरों में जो आती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। कुछ इस उस प्रकार की आपको ब्लेडें दिखने को मिलती हैं। काफ़ी ज़्यादा संख्या में यहाँ पर थ्रेसर रखे हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। सभी तरह के मॉडल आपको यहाँ मिल जाएंगे। ये प्लेट वाला जो नया मॉडल है इसकी क्या खास बात है, तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसके अंदर जो है जो ब्लेडें हैं वो कुछ इस प्रकार रखी हुई है। इस चीज़ का फ़ायदा क्या होता है, इस चीज़ का फ़ायदा ये होता है कि जो गीला माल भी होता है ना वो इसमें रुकता नहीं है। काफ़ी अच्छी तरीके से ये गीले माल को निकालेगी और इसमें जाम होने का, ड्रम चौक होने की कोई शिकायत आती नहीं है। बाकी आप देख सकते हैं ड्रम में भी इसके ब्लेड लगी हुई है, छः ब्लेड यहाँ है, पांच ब्लेड ऊपर हैं और इसके अंदर भी एक नीचे आपको दिख रहा है या नहीं, नीचे एक लाइन में ब्लेडें लगी हुई है। ये हमने आपको बताने के लिए ही इसको खोला है। तो ये मॉडल दूसरे मॉडल की तुलना में थोड़ी सी ज़्यादा रेट का आता है, क्योंकि इसमें आप गीले, जो दूसरे मॉडल में गीला माल निकलता है उससे भी आप ज़्यादा गीला माल निकाल सकते हो। बाकी ये 48 इंची का एनवीटी का नया मॉडल है जो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास ही उपलब्ध है। आप इसको फ़ोन पे मंगा सकते हो, फ़ोन पे आप बात कर सकते हो, ये आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा।
अड़तालीस इंची मल्टीक्रॉप थ्रेसर है ये। ये देखिए, यहाँ पे इस ढक्कन को आप अगर आप लगाओगे तो ये रिटर्न जो पाइप है वो पाइप डायरेक्ट ड्रम में जाता है और एक यहाँ पे भी रिटर्न का सिस्टम दिया गया है। जो ये यहाँ से जो माल निकलता है वो माल इसके अंदर पाइप से होता हुआ, पाइप से होता हुआ पीछे टोकरी में चला जाता है और वापस फिल्टर होके आ जाता है। कैसा लगा आपको ये थ्रेसर, आप कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। और इसी प्रकार के नए नए थ्रेसरों के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। इसी के साथ मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। जय सिया राम।